How to fix Microsoft PowerPoint app black screen problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है Microsoft PowerPoint ऐप के इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। कभी-कभार दोस्तों हमारे जो ऐप हैं उसमें इस तरह का एरर या फिर प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी जो है बग की वजह से भी आते हैं प्रॉब्लम, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों ऐप जब मिसबिहेव करते हैं तब भी इस तरह का प्रॉब्लम जो है ऑक्योर्ड हो जाते हैं हमारे एप्लीकेशन के अंदर पे, या फिर एप्लीकेशन जो है हमारे डिवाइस में अच्छे से फिट नहीं हो पाते तो उसके वजह से भी कभी-कभार एरर वगैरह आ जाते हैं एप्लीकेशन के अंदर पे। तो अभी दोस्तों हमको ये सब जो प्रॉब्लम है सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये सब प्रॉब्लम अगर आपको भी सॉल्व करना है तो उसके लिए दोस्तों आप ये वीडियो पूरा ज़रूर से देखना। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन बताते जाऊँगा, तो आपको वो फॉलो करते जाना है एंड then आपका भी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। कम से कम दोस्तों इस वीडियो के अंदर पे मैं आपको पाँच छः छः सॉल्यूशंस दूंगा जिसके थ्रू आप जो है Microsoft PowerPoint ऐप के इस प्रॉब्लम को डेफिनेटली फिक्स कर पाओगे और उसको अच्छे से यूज़ भी कर पाओगे, ठीक है। वीडियो को पूरा देखें और अगर दोस्तों अभी तक अपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो उसके लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर। आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे इसको फिक्स करना है। सबसे पहले तो दोस्तों हम यहाँ पर बेसिक सॉल्यूशन करेंगे। बेसिक सॉल्यूशन दोस्तों आपको क्या करना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करना है एंड then recent button पर क्लिक करते हुए सारे ऐप को एक बार क्लोज कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप एक बार चेक करके देख सकते हैं। डिवाइस रिस्टार्ट कीजिए एंड then app को रिस्टार्ट कीजिए, उसके बाद चेक कीजिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं हो पाते हैं प्रॉब्लम सॉल्व तो आपको दोस्तों जाना है प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर में जाके दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है Microsoft PowerPoint ऐप। तो आप यहाँ पर जाके सर्च कीजिए P O W E R PowerPoint, ठीक है। तो आपको सर्च करके क्या करना है, उस ऐप को अपडेट करना है, क्योंकि दोस्तों कभी-कभार क्या होता है, हम जब अपडेट नहीं करते ऐप में इस तरह का प्रॉब्लम आ जाते हैं। बग प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए भी हमें अपडेट करना होता है ऐप को, ठीक है। तो ऐप को अपडेट करें एंड then दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करते हुए चेक करके देखिए। अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो पाते हैं तो दोस्तों अगले सॉल्यूशन आपको करना होगा, ठीक है। तो इतना सॉल्यूशन करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं हो पाते हैं तो दोस्तों जाइए मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद आपको मिलेगा इस तरह का इंटरफेस। तो स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन। तो ऐप मैनेजमेंट पर जाए। ऐप मैनेजमेंट पर जाने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए सर्च करना है पावर पॉइंट। यहाँ पे दोस्तों आपको ऐप मैनेजमेंट, मैनेज ऐप या फिर इंस्टॉल ऐप करके ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, दूसरे एंड्रॉइड डिवाइस में।
तो आपको नीचे की तरफ आना है और पावर पॉइंट पर क्लिक करना है। जैसे ही पावर पॉइंट पर क्लिक करोगे, स्टोरेज यूजेस पर जाना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, क्लियर कर देना है। क्लियर डेटा करने के बाद दोस्तों जाइए परमिशन सेटिंग पर और जितने भी परमिशन है, ठीक है, सबको अलाउ करना है। तो सारे परमिशन अलाउ करने के बाद आप जो है डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए। जैसे आप डिवाइस को रिस्टार्ट करोगे, चेक करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, काफ़ी सारे लोगों का जो प्रॉब्लम है रहते हैं वो इतना सॉल्यूशन करने के बाद सॉल्व हो जाते हैं, तो आपका भी सॉल्व हो जाना चाहिए प्रॉब्लम। और दोस्तों यहाँ पर अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं हो पाते हैं प्रॉब्लम सॉल्व तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, री इंस्टॉलेशन प्रोसेस फॉलो करना है। उसके लिए आपको जाना है प्ले स्टोर में, ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है और उसके बाद जाना है सेटिंग पर और सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है। ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है और उसके बाद आप जाके प्ले स्टोर में री इंस्टॉल कीजिए Microsoft PowerPoint. क्योंकि दोस्तों कभी कभार क्या होता है, हमारा जो ऐप है वो हमारे जो डिवाइस के सॉफ्टवेयर है उसमें अच्छे से रन नहीं कर पाते, तो उसके वजह से ऐप में इस तरह का एरर प्रॉब्लम्स वगैरह आ जाते हैं। तो आपको दोनों ही अपडेट वर्जन करके यहाँ पर यूज़ करना है। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो Microsoft PowerPoint का प्रॉब्लम है वो आप फिक्स कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.